Academy में MPPSC assistant professor के लिए है ये सिलेबस। इसमें सब्जेक्ट होगा गृह विज्ञान। जिन लोगों का भी सब्जेक्ट है गृह विज्ञान, उनका रहेगा ये सिलेबस। ठीक है, तो देख लेते हैं पार्ट ए, खंड ए, जिसमें भोजन विज्ञान होगा, भोज्य समूह, भोजन की तैयारी, भोज्य संरक्षण और भोज विज्ञान एवं भोज विश्लेषण, भोज संसाधन। बा है पोषण विज्ञान, पोषण के आधारभूत सिद्धांत, पोषण के जैव रसायन, खाद्य सूक्ष्म जीव विज्ञान, लोक पोषण, जन पोषण, उपचारात्मक पोषण। ठीक है ना। अब हम सेकेंड यूनिट देखेंगे जिसमें पहला टॉपिक होगा संस्थानिक प्रबंधन, जिसमें क्या क्या है, इतने सारे संस्थानिक प्रबंधन है, जैसे अस्पताल हो गया, भोजनालय हो गया, रेस्टोरेंट हो गया, कॉफ़ी गृह, बाय भोजन, खाद्य सेवा के प्रबंधन, सामाजिक संस्थाओं के प्रबंधन, परिवार एक संस्थान है। हाँ, हिंदी इंग्लिश दोनों में रहेगा सिलेबस। एक संस्थान, शिशुपाल और वृद्धाश्रम, पंचायत, शैक्षिक संस्थाओं के प्रबंधन में पूर्व शालेय, प्राथमिक और माध्यमिक स्कूल, कॉलेज और विश्वविद्यालय, उच्च शिक्षा संस्थान, विशेष संस्थाओं के प्रबंधन, शारीरिक, मानसिक एवं सामाजिक रूप से चुनौतियाँ, पूर्ण लोगों के लिए संस्थाओं की चुनौतियाँ और समस्याएँ। अब हम सेकेंड यूनिट में ही सेकेंड टॉपिक देखेंगे, परिधान। इसे परिधान के सिद्धांत, परिधान के सामाजिक तथा मनोवैज्ञानिक तत्व, वस्त्र और परिधान का चयन, परि, पारिवारिक परिधान का चयन, परिधान का निर्माण, खाका बनाने के मूल सिद्धांत, समतल नमूना, फ्लैट पैटर्न ड्रोपिंग विधि, वस्त्रों का रूपांक रूपांकन सिद्धांत एवं धारणा, फैशन रूपांकन, फैशन चक्र, व्यापारीकरण एवं व्यवसायीकरण। इसी तरीके से वस्त्र एवं परिधान की सुरक्षा एवं रखरखाव, धुलाई के साधन, विधियाँ और उपकरण। अब हम देखेंगे थर्ड यूनिट जिसमें वस्त्र विज्ञान को देखेंगे। समस्त रेशों में गुणधर्म और उनकी महीन बनावट, समस्त प्रा, समस्त प्राकृतिक मानव निर्मित का संसाधन बनावट, सूत की परिभाषा में वर्गीकरण, सूत की पहचान और विभिन्न वस्त्रों में इसका उपयोग, वस्त्रों के बनाव बनावट में बुने हुए, बिना बुने हुए, सिलाई से बुने हुए तथा अन्य तकनीकी से बने वस्त्रों की परिभाषा, रेशों, सूत्रों और कपड़ों का परीक्षण, गुणवत्ता नियंत्रण, अनुसंधान केंद्रों का महत्व। अब हम थर्ड यूनिट में ही सेकेंड टॉपिक को पढ़ेंगे, संसाधन व्यवस्था, जिसमें हम गृह व्यवसाय की अवधारणा एवं संच चरण चरण, मानव संसाधनों का प्रबंधन, संसाधनों का वर्गीकरण, संसाधनों के आधारभूत सिद्धांत, परिवार में निर्णय प्रक्रिया, निर्णय प्रक्रिया के चरण, विवादों से निपटने के तरीके, कार्य सरलीकरण, ठीक है? गृह में कार्य सरलीकरण का महत्व, मार्डेन के परिवर्तन, वर्ग, कार्य, सरलीकरण, पेन और पेंसिल तकनीकी, आवास, घरेलू उपकरण, चुनाव और देखरेख, ये सब आएगा सेकेंड मतलब थर्ड यूनिट में सेकेंड पार्ट में। फोर्थ देख लेते हैं मानव विज्ञान, इसमें बाल विकास सिद्धांत, अवधारणाएँ, संपूर्ण जीवन पोषण काल में विकास, मानव विकास एवं व्यवहार के सिद्धांत, शिशुपाल शोषण समाजीकरण के तरीके एवं संचालन शक्ति, गतिकीय, पूर्व बाल्यावस्था में देखरेख देखभाल एवं शिक्षा उभरते हुए इस तरीके। इसी तरीके से बाल्यावस्था एवं किशोरावस्था में विकासात्मक समस्याएँ, असक्षमताएँ, विकलांगता एवं निर्देशन एवं परामर्श, ठीक है, ये देखना है आप लोगों को। प्रांगत बाल अध्ययन विधियाँ एवं मूल्यांकन के तरीके, महिलाओं संबंधी अध्ययन, परिवार कल्याण योजनाएँ, नवीन उप, उपगमन, ये सारी चीज़ें हैं। अब हम फिफ्थ यूनिट की बात कर लेते हैं। इसमें पहला पार्ट है अनौपचारिक शिक्षा और प्रसार। अनौपचारिक और औपचारिक प्रसार शिक्षा में गृह विज्ञान एवं का इतिहास, विकास का अध्ययन, कार्यक्रम, पाठ्य कम आयोजन सॉरी पाठ्यक्रम आयोजन, विकास के सिद्धांत तथा प्रचलित तरीके, औपचारिक, अनौपचारिक और प्रसार शिक्षा के प्रबंधन और प्रशासन, औपचारिक, अनौपचारिक प्रसार प्रसार शिक्षा निग, निग, निगरानी, निरीक्षण और मूल्यांकन, ये सब आएगा, ठीक है। और भारत में गृह विज्ञान का व्यवसायीकरण, औपचारिक, अनौपचारिक और प्रसार शिक्षा में निर्देशन और परामर्श के सिद्धांत, औपचारिक, अनौपचारिक प्रसार शिक्षा में समस्याएँ, चुनौतियाँ। और कौन सा है ये? फिफ्थ यूनिट में सेकेंड पोर्शन है, मतलब सेकेंड सेकेंड टॉपिक है विकासात्मक और शैक्षिक संचार, जिसमें संचार के प्रत्यय देखेंगे और वर्गीकरण, संप्रेषण की परंपरागत विधियाँ, साधन इनका चुनाव, तैयार करना, उपयोग, संप्रेषण की आधुनिकीकरण विधियाँ, साधन इनका चुनाव, तैयार करना, उपयोग करना, विकासात्मक संप्रेषण की रणनीति, गृह विज्ञान विषय के कक्षा अध्यापन में संचार के तरीके, प्रचार लौकिक संबंधों के लिए संचार के साधन, संचार की आज के प्रचलित समाज में बदलाव और मांगे। अब हम देखेंगे सिक्स्थ अनुसंधान की विधियाँ, गृह विज्ञान में अनुसंधान के चलन ट्रेड, अनुसंधान योजना, अनुसंधान के प्रकार, प्रतिदर्श तकनीकी, तथ्य संकलन के लिए साधनों का चयन एवं निर्माण, यंत्रों का चुनाव एवं बनावट, चर के प्रकार और चुनाव, तथ्य संकलन, वर्गीकरण एवं नामांकन, प्राचलिक और अप्रचलित अनुसंधान तरीके तथा संकलित तथ्यों का विश्लेषण, अनुसंधान लेख, स्वीकृत तत्वों तत्व का प्रदर्शन, व्याख्या, विवेचना, विवेचन, ठीक है। अब हम देखेंगे पार्ट बी। आप हमने पार्ट ए देखा था, देखिए कैसे देखा था अपन ने।
ये देखिए, ये है पार्ट ए। अब हम देखेंगे पार्ट बी, कहाँ चला गया, ये रहा पार्ट बी। इसमें आहार एवं पोषण, भोज्य विज्ञान, गुणवत्ता नियंत्रण, वृहद एवं सूक्ष्म पोषक तत्व, मानवीय पोषकीकरण आवश्यकताएं, पोषण तत्वों का मूल्यांकन, भोज्य जैसे विज्ञान। सेकेंड है संस्थानिक प्रबंधन एवं आहार विज्ञान, प्रगत व्यवस्थापन एवं संगठन, मानवीय संसाधनों के प्रबंधन, प्रयोगात्मक रूप से अधिक मात्रा में भोजन बनाना, आर्थिक एवं लाभात्मक व्यवस्थाएं, बड़े पैमाने पर भोजन की तैयारियाँ प्रविधियाँ, भोजन परोसने और पहुँचने के तरीके, व्यवसायीकरण, उपचारात्मक आहार विज्ञान। अब हम थर्ड देखेंगे बाल एवं मानवीय विकास, मानवीय विकास का अधिकार, मानवीय विकास के तत्व एवं सिद्धांत, पूर्व बाल्यावस्था में देखभाल एवं विकास, रणनीतियों, निरीक्षण और देखभाल, विशिष्ट आवश्यकता वाले बच्चे और संकट में पड़े बच्चे, बाल जिसमें संकट में पड़े बच्चे से बाल परिश्रमी हो गए, बेघर बच्चे हो गए, बाल शोषण हो गए, दीर्घकालीन बीमारियां हो गई, हस्तक्षेप कार्यक्रम, विभिन्न सांस्कृतिक परिवार परिवारों में समाजीकरण, बच्चों के मूल्यांकन में प्रगत विधियां। फोर्थ है परिधान एवं वस्त्र विज्ञान, इसमें वस्त्र रसायन, रेशे और रंगक रंगक रेशों और सूती एवं कपड़ों की रंगाई, छपाई एवं रूप सज्जा, ठीक है। वस्त्र में परिधान उद्योग, व्यापार के मूलाधार विशेष वर्णन, गुण गुण निर्णय एजेंसी एवं विपणन, विश्व के ऐतिहासिक पारंपरिक वस्त्र विशेष तौर से भारत के संदर्भ में, वस्त्र परिधान पाठ्यक्रम एवं अध्यापन, पाठ्यक्रम का विकास, विश्लेषण पढ़ाने में इसके तरीके और साधन, वस्त्र एवं परिधान उपभोक्ता, वस्त्र एवं परिधान में नवीन विकास। इसी तरीके से फिफ्थ यूनिट है गृह समुदाय संसाधन प्रबंधन, गृह व्यवसाय की अवधा अवधारणा, परिवार में पद्धति तंत्र। ये बहुत लेंदी वीडियो बन जाएगा, इस वजह से मैं शॉर्ट शॉर्ट बोलती जा रही हूँ। इसी में गृह एवं समुदाय संसाधन में क्या क्या है, परिवार, पारिवारिक जीवन चक्र है ना, एर्गोनोमिक्स की परिकल्पनाएं, ये आप देखेंगे, और उपभोक्ता शिक्षा। सिक्स यूनिट में है गृह विज्ञान प्रसार शिक्षा, इसमें गृह विज्ञान में औपचारिक शिक्षण के लिए पाठ्यक्रम का विकास, गृह विज्ञान के औपचारिक एवं प्रौढ़ शिक्षा, गृह विज्ञान में प्रसार, बदलती हुई भारत में महिलाएं विकास की योजनाएं, गृह विज्ञान द्वारा स्व रोजगार और लघु उद्यमिता, गृह विज्ञान में प्रसार के कार्यक्रम। ठीक है, ये आप हिंदी में देख लिया आपने, अब हम इंग्लिश में देखेंगे। होम साइंस पार्ट ए, इसमें फूड साइंस देखेंगे, न्यूट्रिशन साइंस देखेंगे, और सेकेंड यूनिट में है पहला इंस्टीट्यूशनल मैनेजमेंट, इसी तरीके से बी है क्लोथिंग, सेकेंड यूनिट में ही क्लोथिंग है।
ठीक है। थ्री थ्री यूनिट में टेक्सटाइल है पहला पार्ट, और पार्ट बी में क्या है, रिसोर्सेज मैनेजमेंट। आप देख लेना इन डिटेल में, है ना, वीडियो पॉज करके। चलिए एक मिनट। फोर्थ यूनिट है ह्यूमन डेवलपमेंट, जिसमें चाइल्ड डेवलपमेंट पढ़ेंगे, लाइफ स्पैन डेवलपमेंट पढ़ेंगे, चाइल्ड रियरिंग पढ़ेंगे, अर्लियर चाइल्डहुड पढ़ेंगे, केयर, है ना, एजुकेशनल इमर्जिंग ट्रेंड्स, ये सारी चीज़ें आप पढ़ेंगे। इसमें पढ़ेंगे वुमेन्स स्टडी भी, फैमिली वेलफेयर प्रोग्राम भी, रिसेंट अप्रोचेस पढ़ देखेंगे आप लोग, ठीक है। फिफ्थ यूनिट है, एक minute, non formal education, extension education, ये सारी चीज़ें इसमें आप पढ़ेंगे। अब बी पार्ट में देख लेते हैं डेवलपमेंट एंड एजुकेशनल कम्युनिकेशन, इसमें हम कॉन्सेप्ट और क्लासिफिकेशन ऑफ कम्युनिकेशन देखेंगे, traditional method and material of communication, selection preparation, modern method and material of communication, selection and preparation uses, ये सारी चीज़ें आप देख सकते हैं। हम सिक्स्थ यूनिट में देखेंगे method of research, research design, types of research, trends in a research in a home science, sampling technique, selection and preparation of tools for data collection, types of variable and their selection, the data collection and classification, coding, analysis of data through the parametric and the non-parametric statistics, report writing, presentation of data, interpretation of discussion, ठीक है। अब हमने पार्ट ए देखा था इंग्लिश में, अब पार्ट बी देखेंगे, जिसमें हम फर्स्ट में देखें फूड एंड न्यूट्रिशन, ठीक है। सेकेंड में देखें इंस्टीट्यूशनल मैनेजमेंट एंड, ठीक है। थर्ड यूनिट में देखेंगे child and human development, fourth unit देख, देखेंगे क्लोथिंग एंड टेक्सटाइल्स, जिसमें आप टेक्सटाइल पढ़ेंगे और प्रिंटिंग पढ़ेंगे, textile and apparel industrial, qualities control agencies and marketing, ये सब चीज़ें देखेंगे, ठीक है। चलिए फोर्थ यूनिट है, सॉरी फिफ्थ यूनिट है home and community resources management, home science extension education, ये सारी चीज़ें आप देख सकते हैं। कहाँ गया? होम एक्सटेंशन में non formal adult education in home science, extension education in home science, है ना, women in the changing in India, plans for their development, self employment and entrepreneur through the home science, curriculum and development for formal education in home science, general and special special method for teaching in home science, ये सब चीज़ें देखेंगे। Programs of the extension in home science, measurement and evaluation including the monitoring and supervision for adult education. इतना ही है सिलेबस में। सभी को एक मिनट में इसको अच्छे से कर देती हूँ, आप लोग देख लेना, स्क्रीनशॉट ले लेना। Thank you.